हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं The Hundred के जो मैचेस चल रहे हैं उसमें पहला मैच आज जो है वो वुमेंस का है, T R T versus S O B women's के बीच में जो मैच खेला जाएगा इसको हम डिटेल में कवर करेंगे। साथ ही साथ मेंस का जो मैच है उसको भी हम कवर करेंगे सेपरेट वीडियो में, ठीक है। अभी हम सिर्फ वुमेंस मैच को देखने वाले हैं, इसके बाद आपको वीडियो मिलेगा इसी चैनल पर मेंस का। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा, जैसे मैं वो वीडियो डालूंगा आप तक पहुँच जाएगा। तो अभी पहले बात करेंगे वुमेंस मैच की, जिसमें एक तरफ होंगी नेट सीवर, एक तरफ होंगी स्मृति मंधाना। बहुत बड़े बड़े प्लेयर्स इस मैच में खेलने वाले। वुमेंस का ये मैच बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि टॉप वर्ल्ड के टॉप प्लेयर्स इस मैच में हिस्सा लेंगे, ठीक है। तो अगर हम बात करें TRENT ROCKETS और SOUTHERN BRAVE की, तो कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में आपको बता देता हूं जो इस मैच में शामिल होने वाले हैं, जिसमें स्मृति मंधाना आती हैं, Danielle Wyatt आती हैं, स्टेफनी टेलर आती हैं, नेट सीवर हैं, रेचल प्रीस्ट हैं, कैथरीन ब्रंट हैं, सारा ग्लैन हैं। इंग्लैंड के देखिए कितने ज़्यादा प्लेयर हैं और कितने बढ़िया बढ़िया प्लेयर हैं जो इस मैच में पार्ट लेने वाले हैं। यानी कि ये मैच जो है बहुत अच्छा मैच होगा, देखने लायक मैच होगा। बात करते हैं आगे हम यहाँ पे स्टैट्स की। पहले हम स्टैट्स ही देखेंगे, उसके बाद आपको Dream11 और बाकी जो फैंटेसी टीम है वो आपको प्रोवाइड करूंगा। देखिए Dream11 पे मैच थोड़ा सा रिस्की रहेगा, तो मैं तो यही बोलूँगा Dream11 पे अगर इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हो तो दो प्लेयर आपको बहुत कमज़ोर लेने पड़ेंगे और वो लक बेसिस हो जाएगा। मैं आपको बता दूं नौ प्लेयर स्किल बेस रहेंगे, दो प्लेयर लक बेसिस रहेंगे। अगर टोटल ग्यारह प्लेयर आपको लेने हैं स्किल बेसिस पे तो वो भी मैं आपको बता दूंगा कौन से प्लेयर्स आप ले सकते हैं, ठीक है। मैच टाइमिंग की बात करें तो साढ़े तीन बजे खेला जाएगा इंडियन टाइम के हिसाब से, ट्रेंट ब्रिज नॉटिंघम में, जहां पर रन्स काफ़ी ज़्यादा बनते हैं, ठीक है। पिच रिपोर्ट वही है, बीस ओवर के आसपास यहाँ पे आप देख सकते हैं इंग्लैंड फोर थर्टी रन्स किए थे इन्होंने, पाकिस्तान और इंग्लैंड ने मिलकर फोर थर्टी रन्स किए थे बीस ओवर में यहाँ पे। हालांकि बीस ओवर से थोड़ा छोटा मैच रहता है The Hundred का, बट फिर भी आप अच्छा खासा दो सौ के आसपास या दो सौ दस के आसपास की स्कोरिंग यहाँ पे देख सकते हैं। बट वुमेंस मैच है तो थोड़े से बीस पच्चीस रन कम कर लीजिए, एक सौ सत्तर के अराउंड मेरे हिसाब से इस मैच में बनना चाहिए, क्योंकि बहुत ही अच्छा बैटिंग ट्रैक है, बैट्समैन को बहुत हेल्प रहेगी, बॉलर्स को उतनी हेल्प नहीं मिलेगी, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। प्लेयर परफॉर्मेंस की बात करें तो जो टॉप हिटर्स हैं वर्ल्ड के उन पर ज़्यादा फोकस रखिएगा, जैसे कि रेचल प्रीस्ट हो गई जो शुरुआत में बैटिंग करने आएंगी, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है और बैटिंग ट्रैक जब जब इनको मिलेगा तो ये बहुत अच्छा कर सकते हैं। Rachel Priest Trent Rocket women's की तरफ से ओपन करेंगी, कैथरीन ब्राइस इनका साथ देंगी, जिसमें अगर हम टी ट्वेंटी में मैचेस देखें तो रेचल प्रीस्ट के दो सौ बहत्तर मैच हैं, पाँच हज़ार से ऊपर रन है, चौबीस का बैटिंग एवरेज है, बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस, बहुत ही ज़्यादा स्किल्ड प्लेयर हैं। रिसेंटली अगर आप इनके टी ट्वेंटी फॉर्मेट के कुछ स्कोर्स देखेंगे तो हर दूसरे मैच में एक अच्छा स्कोर देखने को मिलेगा। वहीं हम बात करें कैथरीन ब्राइस की तो सिर्फ चवालीस मैचेस इस फॉर्मेट में खेले हैं, सात सौ दस रन है। देखिए मैं टी ट्वेंटी के आपको स्टैट्स बताऊंगा क्योंकि हंड्रेड का ये पहला टूर्नामेंट है और इससे पहले The Hundred हुआ नहीं था, इसलिए टी ट्वेंटी जो है वो सबसे ज़्यादा सूट करता है। टी ट्वेंटी के से थोड़ा सा छोटा है The Hundred, तो जो टी ट्वेंटी का स्कोरिंग है प्लेयर्स का वही आप हंड्रेड में मान के चलिएगा, उतना ही एक्सपेक्टेशन आप उनसे वहाँ पर रखिएगा।
तो कैथरीन ब्राइस जो है वो भी रिसेंटली ठीक ठाक खेल रही हैं, हर दूसरे मैच में एक एवरेज इनिंग के आसपास परफॉर्म करती हैं। यहाँ पे देख सकते हैं पिछले पाँच छः मैच में फिफ्टी परसेंट रिजल्ट है, फिफ्टी परसेंट मैचेस में ठीक परफॉर्मेंस है, फिफ्टी परसेंट में ख़राब है और थोड़ी बहुत बॉलिंग भी करती हैं, तो थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंट तो ये भी रहेंगी, हालांकि उतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगी। नेट नेट स्कीवर की बात करें तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक सौ अट्ठासी मैचेस खेले, तीन हज़ार रन है, उनतीस का बैटिंग एवरेज है, इंग्लैंड की सबसे बढ़िया प्लेयर, बढ़िया ऑलराउंडर है ये। बैटिंग में देखें तो हर दूसरे मैच में अच्छे खासे रन्स लगाती हैं और बॉलिंग में भी हमेशा एक या दो विकेट लेके जाती हैं, कंप्लीट चार ओवर करती हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। और यहाँ पे जो चार ओवर होंगे वो पाँच बॉल का एक ओवर मान लीजिए, तो चार ओवर यहाँ भी करेंगी, यानी टोटल बीस बॉल ये करेंगी और मेरे हिसाब से एक से दो विकेटें लेके नेट सीवर जा सकती हैं और बैटिंग तो बहुत ही ज़बरदस्त करती हैं, इसलिए आपके लिए कप्तानी की सबसे बड़ी ऑप्शन जो इस मैच में रहेंगी वो नेट सीवर रहेंगी। एक और ऑप्शन है जो कप्तानी और वाइस कप्तानी के लिए बहुत अच्छा रहेगा, वो हम आगे वीडियो में देखेंगे। इसके बाद आती हैं सैमी जो जॉनसन, ये भी बहुत अच्छी ऑलराउंडर हैं अपनी टीम की, नब्बे इनिंग्स में एट्टी नाइन विकेटें हैं और टाइम आने पर बैटिंग भी अच्छी खासी कर लेती है। तो जो जॉनसन ग्रैंड लीग में आप कैप्टन भी रख सकते हो। रीसेंट फॉर्म इनका बहुत ही तगड़ा चल रहा है, हर मैच में विकेट हैं, दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट। देखिए कोई मैच ऐसा नहीं गया जहां पे ये विकेटलेस गई हो टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। तो इस फॉर्मेट में ही मुझे लग रहा है एक से दो विकेट लेके जो जॉनसन जा सकती हैं, प्लस थोड़े बहुत पंद्रह बीस रन लगा सकती हैं। ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पिक हैं, वाइस कप्तानी चाहे तो दे सकते हैं। इसके बाद आती हैं हेथर ग्राहम, बैटिंग एवरेज इनका अठारह का है, ये भी विकेट टेकिंग प्लेयर हैं बट थोड़ी सी कम। रिसेंट फॉर्म अगर हम इनका देखें तो पिछले छः सात मैच में दो बार विकेटलेस गई हैं, बाकी मोस्ट ऑफ द टाइम इनको भी विकेट वगैरह मिल जाती है, तो ठीक ठाक प्लेयर होंगी, अगर लेना चाहे तो ले सकते हैं। कैथरीन ब्रंट की बात करें, ये बहुत अच्छे फॉर्म में है और अभी रिसेंटली मैचेस वगैरह भी खेल के आई हैं। अभी इंडिया वर्सेस इंग्लैंड की टी ट्वेंटी जो सीरीज़ हुई थी उसमें भी इन्होंने पार्ट लिया था, तो अच्छे खासे फॉर्म में भी ये प्लेयर है। ठीक है, यहाँ पे डेथ में भी गेंदबाजी कर लेती हैं। रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो ठीक ठाक है और बैटिंग में भी कुछ रन्स लगा सकती हैं, इंपॉर्टेंट है, लेनी चाहिए। इसके बाद आती हैं एबिगेल फ्रीबॉन्ड, पंद्रह का बैटिंग एवरेज है, नौ मैचेस ही खेले टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। रिसेंट फॉर्म इनका देखें तो कई मैचेस में बैटिंग नहीं आ पाती है और कई में आती है तो पंद्रह बीस रन के आसपास लगाती हैं, बहुत से बहुत, उससे ज़्यादा इनसे एक्सपेक्टेशन मत कीजिएगा। इसके बाद आती है टेरेसा ग्रीव्स, ठीक ठाक ऑलराउंडर हैं, जब जब इनको बैटिंग का मौका मिलता है परफॉर्मेंस इनका थोड़ा बहुत आ जाता है, प्लस बॉलिंग में अच्छा परफॉर्म करती हैं, आप ले सकते हैं इनको, बट मेरे हिसाब से जीएल में ठीक रहेंगी। अगर आपके पास क्रेडिट की कमी है तब आप टेरेसा ग्रीव्स के साथ जा सकते हैं, क्योंकि कुछ ओवर बॉलिंग कराएंगी, मेरे हिसाब से आप पंद्रह से बीस बॉल के आसपास ही बॉलिंग ज़रूर कराएंगी और बैटिंग में थोड़ा सा ज़रूर डाउन आती हैं। सारा ग्लेन की बात करते हैं, हाँ, सिक्सटी वन मैचेस सेवेंटी विकेटें हैं, right arm leg break bowler है। रिसेंट फॉर्म बॉलिंग में ठीक ठाक चल रहा है और अपनी टीम के लिए सबसे बढ़िया स्पिनर्स में से एक मानी जाती हैं। आपको इनको लेना चाहिए, जहाँ जहाँ क्रेडिट पॉसिबल हो ज़रूर ले लीजिएगा। इसके बाद आती हैं लूसी हिगम, कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है, पंद्रह इनिंग में मात्र सात विकेटें हैं। रिसेंटली भी कई मैचेस में बॉलिंग तक नहीं मिलती जबकि ये बॉलर है।
नैन्सी हरमन की बात करें तो इनका मुझे स्टैट ज़्यादा मिला नहीं है, बट आखिरी कुछ पाँच छः मैचेस के बारे में मैंने जो इनका निकाला है उसमें इनको विकेट विकेट नहीं मिली है। तो इस टीम में देखिए इंपॉर्टेंट कौन कौन से प्लेयर हैं। एक तो सारा ग्लैन, आप जानते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पिक में से एक रहेगी बॉलिंग सेक्शन से। टेरेसा ग्रीव्स ठीक ठाक ऑलराउंडर है, इनको लेना चाहिए आपको जहाँ जहाँ क्रेडिट की कमी हो। अबेल फ्रीवॉन से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रहेगी। ऊपर चलें, कैथरीन ब्रंट एक इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी। हीथर ग्राहम ठीक ठाक पिक हैं, यहाँ पे ऊपर जाएंगे। सैमी जो जॉनसन बहुत इंपॉर्टेंट है, नेट सीवर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऊपर चलेंगे तो कैथरीन ब्राइज आप कह सकते हैं ठीक ठाक प्लेयर। रेचल प्रीस बहुत इंपॉर्टेंट है बैटिंग ट्रैक पे। तो ये हो गई Trent Rockets वुमेंस की टीम और हमने देख लिया कौन से प्लेयर्स कितने इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं SOUTHERN BRAVE टीम्स की तरफ। तो यहाँ पे आती हैं सबसे पहले स्मृति मंधाना, 27 का बैटिंग एवरेज कैरी करती हैं टी ट्वेंटी में, और अभी आखिरी मैच में जो खेल के आई टी ट्वेंटी इंटरनेशनल उसमें 70 लगाए थे इन्होंने, I think England के खिलाफ ही, ठीक है। सो बहुत अच्छे फॉर्म में है स्मृति मंधाना और एवरेज स्कोर भी इनका 27-30 के आसपास का रहता है, तो ये आपको लेनी चाहिए। इसके बाद आती हैं डेनली व्याट, इनका फॉर्म थोड़ा सा ज़रूर मैं बोलूँगा कि अप डाउन होता रहता है, बहुत कंसिस्टेंट तो नहीं है, बट जब खेलती हैं तो बहुत ही तगड़ा खेलती हैं। लास्ट मैच जो इनका रहा था इंडिया के खिलाफ 89 रन की पारी खेली थी, उसके पहले 3 रन है, उसके पहले 31, 3, 9, 33। तो आप कह सकते हैं हर दूसरे तीसरे मैच में एक बड़ी इनिंग्स डेनली व्याट खेलती हैं। 24 का बैटिंग एवरेज है, अगर क्रेडिट हैं तो आपको उनको लेना चाहिए। स्टेफनी टेलर, ये है आपके लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की अनदर चॉइस। नेट सीवर के बाद जो मुझे ठीक ठाक पिक लगती हैं, बल्कि कभी-कभी नेट सीवर से ज़्यादा पॉइंट आपको दे सकती हैं, वो हैं स्टेफनी टेलर। इनके साथ आपको जाना चाहिए। कंप्लीट 20 बॉल के आसपास करेंगी और बैट्समैन बहुत स्ट्रॉन्ग है, टेक्निकली बहुत स्ट्रॉन्ग बैट्समैन है। अभी ओडीआईज में भी नंबर 1 रैंकिंग होल्ड कर रही हैं। मिथाली राज को पीछे छोड़ा हुआ है इन्होंने और वर्ल्ड की टॉप ऑलराउंडर हैं, ठीक है। तो स्टेफनी टेलर की अगर हम बात करें, एवरेज इनका 33 का है। रिसेंट बैटिंग फॉर्म देखें तो वो भी ठीक ठाक है और विकेट टेकर हैं। हालांकि थोड़ा सा इनका बॉलिंग में फॉर्म अभी गड़बड़ चल रहा है, बट फिर भी इंपॉर्टेंट है, आपको लेनी चाहिए। स्टेफनी टेलर बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, वाइस कप्तानी में हिसाब से आपको इनको देनी चाहिए। इसके बाद आती हैं माया बाउशर, 12 का बैटिंग एवरेज है। आखिरी 6-7 मैच कुछ खास नहीं है, एक आध मैच में 23 रन की पारी खेली, बाकी लगभग हर मैच में ये फ्लॉप गई हैं। क्रेडिट सेवर हैं, बट फिर भी आप इन पर ज़्यादा ट्रस्ट नहीं कर सकते। अमांडा वेलिंगटन बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी, इनको चाहे तो आप जीएल में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हैं। लगातार पिछले 6-7 मैचेस जो टी ट्वेंटीज़ में खेले हर बार विकेटें लेके गई हैं और कई बार अच्छे खासे रन्स भी पुटअप किए हैं। 48 रन की पारी इनकी आखिरी पारी थी टी ट्वेंटी में जो इन्होंने खेली थी और हर मैच में इन्होंने विकेट भी ली है। तो बैटिंग तो इनका बोनस है, बॉलर में ये बहुत अच्छी है, बॉलिंग में ये बहुत अच्छी है। इसके बाद आती हैं सोफिया डंकली, कभी कभार चलने वाली प्लेयर है बट बहुत इंपैक्टफुल प्लेयर है। जब चलती हैं तो फिर आपको जीएल में अच्छा खासा विन करवा सकती हैं। 12 का बैटिंग एवरेज है, आखिरी कुछ मैचेस कुछ खास इनके नहीं है, बट कभी कभी 60-70 रन की पारी भी खेल जाती हैं मौका मिलने पर। तो जीएल में ही ट्राई कीजिएगा, स्मॉल लीग में मत लीजिएगा। इसके बाद आती है फी मॉरिस, बीस मैच में एट्टी फोर रन है, ग्यारह का बैटिंग एवरेज है, कुछ खास परफॉर्मेंस बैटिंग में नहीं है। बॉलिंग में एक एक इक्का दुक्का मैचेस में ही विकेट निकाली है, आप कह सकते हैं फिफ्टी परसेंट मैच में विकेट निकालती हैं, तो जीएल वगैरह में ठीक रहेंगी, स्मॉल लीग में उतनी अच्छी ऑप्शन नहीं है। कार्ला रुड की बात करें, विकेट कीपर बैट्समैन है, बारह का बैटिंग एवरेज है, आखिरी कुछ मैच कुछ खास है नहीं है, लास्ट छः सात मैचेस में आधे मैचेस में बैटिंग आई नहीं, और जिनमें आई है उनमें भी पाँच दस रन से ऊपर लगाए नहीं है, तो इनसे ज़्यादा आप एक्सपेक्टेशन रख नहीं सकते हैं। आन्या श्रबसोल टीम की सबसे बढ़िया बॉलर हैं, एक सौ चौबीस इनिंग्स में एक सौ पैंतालीस विकेटें हैं। आखिरी कुछ मैचेस ज़रूर इनके ठीक नहीं चल रहे, बट मेरे हिसाब से इस लीग में ये ज़रूर विकेटें वगैरह निकालेंगी, तो श्रबसोल को आपको मेरे हिसाब से लेना चाहिए, इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी। इस मैच में बीस बॉल डालेंगी तो कम से कम एक से दो विकेटें ले सकती हैं, और इसके अलावा एक बहुत इकोनॉमिकल भी होती हैं। इसके बाद लॉरेन बेल आती हैं, तेरह इनिंग में मात्र आठ विकेटें हैं, कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है लॉरेन बेल का। और तारा नॉरिस आती हैं, right arm leg break bowler, आठ इनिंग में मात्र दो विकेटें हैं, कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल गया कि आपके लिए कौन-कौन सी प्लेयर इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो यहाँ से बॉलिंग से अन्य श्रबसोल बहुत इंपॉर्टेंट है, सोफिया डंकली जीएल वगैरह में ट्राई कीजिएगा। स्मॉल लीग में अमांडा वेलिंगटन बहुत इंपॉर्टेंट है, कप्तानी वाइस कप्तानी दे सकते हैं। बॉशर का कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है, स्टेफनी टेलर कप्तानी वाइस कप्तानी के लायक हैं। डेनिली व्याट वही है कि आपको हर एक मैच छोड़ के एक मैच चलेंगी, तो रिस्की पिक होंगी, बट फिफ्टी परसेंट मैचेस में अच्छा खासा चलती हैं, इंपैक्टफुल प्लेयर है तो लेनी चाहिए। Smriti Mandhana हमेशा लेनी चाहिए, यह लगभग सत्तर अस्सी परसेंट मैचेस में अच्छा ही करती हैं, तो इनको तो आपको लेना ही है। तो ये हो गई बात दोनों ही टीमें की, सब कुछ सब सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। अब चलते हैं Dream11 टीम देख लेते हैं। अच्छा, जिन लोगों ने अभी तक फ़ैन टू प्ले पर रजिस्टर नहीं किया वो रजिस्टर कर लीजिएगा, क्योंकि जल्दी ही The Hundred लीग जो है वो फ़ैन टू प्ले पे भी आने वाली है, और चैलेंज फैंटेसी में ये बहुत अच्छा मौका रहेगा आपके पास प्रॉफिट अर्न करने का। तो जिन लोगों ने नहीं किया अभी तक डाउनलोड फ़ैन टू प्ले को, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जाइए और ज्वाइन कर लीजिए। रेफर कोड लगाइएगा FX, ताकि आपको फ्री कॉन्टेस्ट वगैरह दिख सकें FX यूज़र्स के लिए जो बनते हैं डेली हर मैच में। सो FX यूज़र्स वो उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। Hundred percent bonus usable league contest भी कुछ ना कुछ ज़रूर बनते हैं हमेशा FX यूज़र्स के लिए। तो FX कोड लगाकर अगर आप आएंगे तो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट आपको होने वाला है। बात करते हैं अब हम यहाँ पे Dream11 टीम की। अच्छा, एक चीज़ और बता दूं, जो लोग ट्रस्ट की बात कर रहे हैं फ़ैन टू प्ले की, मैं आपको बता दूं हरभजन सिंह इसके ब्रांड एम्बेसडर है और आपको ट्रस्ट को लेकर कोई भी इशू नहीं होना चाहिए। आ, आपकी कोई भी क्यूरी होती है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं, मैं पर्सनली उसको ठीक करवा सकता हूं। कोई भी अगर आपको दिक्कत इस ऐप से होती है तो, तो उसके लिए मैं बैठा हुआ हूं। आप यहां पे अकाउंट बनाइए और एक बार चैलेंज फैंटेसी को ज़रूर ट्राई कीजिए, because challenge fantasy में क्या है ना, आप दो प्लेयर, तीन प्लेयर और चार प्लेयर को लेके भी टीम बना सकते हो। आपको टोटल ग्यारह प्लेयर नहीं लेने होते, ग्यारह तो क्लासिक फैंटेसी है, बट दो तीन चार के साथ भी आप कॉन्टेस्ट खेल सकते हो। ये बहुत अच्छा मैं बोलूँगा मौका रहेगा आपके पास, क्योंकि जैसे आपको पता है आज के मैच में जो सबसे इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी दो तीन प्लेयर ही हैं। एक तो यहाँ पे नेट सीवर है, एक स्टेफनी टेलर है, एक अमांडा वेलिंगटन है, एक कैथरीन ब्राइस को मान लीजिए, ब्रंट को मान लीजिए, तो लगभग चार से पाँच प्लेयर है, बस उन्हीं को रोटेट कर करके आप दो तीन प्लेयर की टीम बना सकते हो। और अगर आप दो प्लेयर की टीम बना रहे हो तो नेट सीवर, स्टेफनी टेलर सीधा सीधा रख दीजिए, एक को कप्तान रख दीजिए, दूसरा आपका नॉर्मल प्लेयर रहेगा।
तो इस टाइप से आप टीमें बना सकते हो। सो गाइज देख लेते हैं हमारी Dream11 की टीम इस मैच में क्या रहने वाली है। सो गाइज पहले आपको दिखा दूं, क्योंकि देखिए यहाँ पे क्रेडिट का इशू है, दो प्लेयर पहले ही बता देता हूँ कौन से यहाँ पे थोड़े से रिस्की रहेंगे। तो पहला जो प्लेयर यहाँ पे रिस्की रहेगा बहुत ज़्यादा वो रहेगी एम बॉशर, जिसका परफॉर्मेंस ज़्यादा कुछ खास आता नहीं है, और एल हेगम जिसको हमेशा बॉलिंग नहीं मिलती और कभी कभी विकेट नहीं निकाल पाती है। एक और तीसरा प्लेयर है टेरेसा ग्रीव्स, जिससे मैं ज़्यादा उम्मीद तो नहीं रखूँगा। देखिए आप इनसे बेटर भी ऑप्शंस अवेलेबल है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये तीन प्लेयर यहाँ पे देखिए रिस्की हो जाते हैं, जिसमें से ये दो तो बहुत ज़्यादा रिस्की हैं, बॉशर और हेगम, इसलिए मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे मैच रिस्की रहेगा। अब अगर हमारे पास क्रेडिट होती तो हम किन किन प्लेयर्स को पहले फैंटेसी टीम में लेते वो देख लीजिए। विकेट कीपिंग सेक्शन से कट बहुत नीचे आती हैं, कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है, मुश्किल से मुश्किल चार पाँच दस रन ही लगाए हैं इस फॉर्मेट में, तो इसको लेना तो बिल्कुल बेकार है। रेचल प्रीस्ट इस बैटिंग वेन्यू पे बहुत अच्छा कर सकती हैं, चालीस पचास सत्तर भी लगा सकती हैं, इनको लेकर चलना है, ठीक है। विकेट कीपिंग सेक्शन से एकमात्र ऑप्शन रेचल प्रीस्ट का है। बैटिंग सेक्शन में जाएंगे तो सबसे बढ़िया ऑप्शन रहेगा स्मृति मंधाना का, उसके बाद व्याट का रहेगा। स्मृति मंधाना सत्तर अस्सी परसेंट मैचेस में चलती हैं, वहीं व्याट पचास परसेंट में चलती हैं, बट जिन मैचेस में चलती हैं चालीस पचास लगा के जाती हैं, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए व्याट को जहाँ जहाँ पॉसिबल हो सके ले लीजिएगा, व्याट से बेटर कोई नहीं है मंधाना के बाद। मंधाना के बाद आपको व्याट ही लेनी है, ठीक है। भले ही मैंने यहाँ पे क्रेडिट मेंटेन करने के लिए ग्रीव्स और बॉशर को ले लिया है, बट आपकी प्रायोरिटी जो पहली रहेगी वो व्याट ही रहेगी। उसके बाद आप ग्रीव्स को ले सकते हैं। ग्रीव्स थर्ड पे बेस्ट रहेंगी क्योंकि बॉलिंग भी करती हैं, पंद्रह बीस बॉल डालेंगी और डाउन द ऑर्डर बैटिंग करेंगी, इसलिए इंपॉर्टेंट है, तो आप ग्रीव्स को ले सकते हैं। बॉशर बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि ये बॉशर हो गई, फ्री बॉन्ड हो गई, इनसे आप ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखिएगा मत, पाँच दस पंद्रह रन मैक्सिमम आप मान के इनसे चल सकते हैं। देखिए बाकी यहाँ से और कोई प्लेयर तो खेलेगा नहीं मेरे हिसाब से, तो यही कुछ अच्छे ऑप्शन है। तीन बेस्ट ऑप्शन यहाँ से देखें तो स्मृति मंधाना, डी व्याट और टेरेसा ग्रीव्स, बस ये तीन ऑप्शन जहाँ पॉसिबल हो वहाँ ले लीजिएगा। ऑलराउंडर सेक्शन में आपको किन किन प्लेयर्स को लेना है, मैंने तीन प्लेयर लिए हुए हैं बट बेस्ट ऑप्शन चार है। सबसे पहला Nat Sciver, Stafanie Taylor, Amanda Wellington और सैमी जो जॉनसन भी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पंद्रह बीस बॉलें डालेंगी, एक से दो विकेटें मिनिमम मेरे हिसाब से लेके जाएंगी, कुछ रन्स बनाएंगी, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ पॉसिबल हो जॉनसन को ले लीजिएगा। बॉलिंग सेक्शन में देखें तो कैथरीन ब्रंट आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अन्य श्रबसोल इंपॉर्टेंट है, सारा ग्लैन इंपॉर्टेंट है, तीनों की तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके अलावा नीचे जो आप देख रहे हैं एल हेगम बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, मत लीजिएगा, मैंने बस क्रेडिट मेंटेन करने के लिए लिया हुआ है, ठीक है। कभी कभी बॉलिंग नहीं आती है और कोई इतने खास रिजल्ट है नहीं, अब एक आध मैच में चल जाएं तो वो बात अलग है, बट फिर भी मैं आप प्रेफर नहीं करता, इनको लेने से बेटर है कि अगर आप यहाँ से जॉनसन ले सके वो ले लीजिएगा, जॉनसन ज़्यादा बेटर प्लेयर है, हेगम वगैरह का कोई परफॉर्मेंस वगैरह है नहीं, ठीक है। तो यही तीन बॉलर्स के साथ जाइएगा।
तो मैंने आपको बता दिया है कौन कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है और कौन कौन से प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, और इन पर आप चाहें तो थोड़ा बहुत रिस्क वगैरह भी ले सकते हैं अलग अलग कॉम्बिनेशंस बना के। तो Dream11 पे मैच बहुत रिस्की है। कप्तानी वाइस कप्तानी आपको पता है, मैं दे रहा हूँ कप्तानी नेट सीवर को और वाइस कप्तानी दे रहा हूँ स्टेफनी टेलर को। मैं इसका उल्टा भी कर सकता हूँ, सब टॉस वगैरह पे डिपेंड करता है, आप भी चाहें तो इसका उल्टा कर सकते हैं, बट मेरे हिसाब से ये दो ही ऑप्शन ऐसे हैं जिन पर आप कप्तानी वाइस कप्तानी देने का भरोसा कर सकते हो। और कुछ लोग जो अलग करना चाहते हैं अमांडा वेलिंगटन के साथ जा सकते हैं, और रेचल प्रीस्ट बैटिंग वेन्यू पे तो रेचल प्रीस्ट भी बहुत अच्छा करती हैं, तो रेचल प्रीस्ट हो गई, अमांडा वेलिंगटन हो गई, कैथरीन ब्रंट हो गई, इन सब के साथ आप जीएल वगैरह खेल सकते हैं, ठीक है, कैप्टन वाइस कैप्टन रख के। तो गाइस अब वीडियो को यहाँ पर करते हैं खत्म। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मेंस का वीडियो भी थोड़ी देर में आ जाएगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और Telegram Channel से जरूर जुड़ जाइए, क्योंकि वहीं पर आपको फाइनल टीम के अपडेट्स वगैरह मिलते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, लिंक पे क्लिक करेंगे और Dream11 प्लेइंग इलेवन ऑफिशियल हमारे Telegram Channel का नेम है, उसको ज्वाइन कर लेंगे। एक बार मैं आपको चैनल दिखा देता हूँ। सो गाइज ये हमारे Telegram Channel है जिसको आपको ज्वाइन करना है। यहाँ पर हम आपको डेली फैंटेसी टीम्स वगैरह देते रहते हैं, और एक बार आप यूज़र नेम चाहें तो देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। चलिए वीडियो करते हैं ख़त्म, ज्वाइन कर लीजिएगा, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।